नमस्कार दोस्तों अभी अभी दो मिनट पहले की सबसे बड़ी ख़बर इस वक्त आ रही है अफगानिस्तान से जमान मस्जिद में हुआ धमाका पंदरे नमाजियों की मोत अब तक दोस्तों कई लोग घैल भी हुए हैं अफगानिस्तान के बलगान प्रांत में जमान मस्जिद में हुए धमाके में 15 नमाजियों के मारे जने की खबर है धमाका जुमे की नमाज के समय हुआ जिससे काफी ज़्यादा नुकसान होने की असंका है धमाके में कई लोग गंभी रूप से घैल भी हुए हैं बता जारा कि मस्जिद सिया समुदाय से जोड़ा था एक सरकारी अधिकारी के हवाले से नियूज एजेंसी रोइटर्स ने बता कि एक सिया मस्जिद में विस्पोर्ट हुआ है अधिकारी घायलों और मिर्तकों को अस्पताल पहुचा रहे हैं राहत और बचाओ अभियान जारी है हलंकि अभी तक किसी भी आतंकी संगठन ने हमले की जिम्मेदारी नहीं ली है लेकिन मस्जिद में हाहाकार मच लिया है जुमे की नमाज के दोरां दुस्तों यहां बम बिलास्ट हुआ है जिसमें अब तक 15 नमाजियों की मोत हो गई है सेंकडों घाय लोगें हैं जिनें अस्पताल में भरती करा दिया है उनमें कैई की हालत ना जुग बता जा रही है मिर्तकों की संख्या बढ़ सकती है फिलाल उस्तों पूरे इलाके को दूस्तों पुलिस ने घेर लिया है चप्पे चप्पे पर भारी पुलिस जापता तैनात कर दिया है अब तक की सबसे बड़ी बिग ब्रेफनीज इस वक्ता रही है अफगनिस्तान से पता दे की पहले ही अफगनिस्तान के अंदर भूकम से हाहा कार मच रहा है जो कि पिछले साथ अक्टुम्बर को अफगनिस्तान के अंदर भेंग कर भूकम पाया है जिसके चलते 4000 से ज़्यादा लोग की मोत हो गई है और उसके बाद लगातार भूकम पा रहा है और उन सबी के बीच में ये घटना भी अफगनिस्तान के अंदर घट गई है